हेलो दोस्तों, आज लाई हूँ आपके लिए रसम की नई रेसिपी, जो गर्मियों में लू लगने से भी बचाएगा और खाने में इतना टेस्टी कि हर कोई इसे खाना पसंद करेगा। रसम बनाने के लिए लिया है मैंने यहाँ पर कच्चे आम। आम कम या ज़्यादा अपनी इच्छा अनुसार ले सकते हैं। एक पैन में गर्म पानी रखें, फिर आमों को डालकर एक दो उबाल आने तक आमों को अच्छे से पका लें। आमों में एक दो उबाल यहाँ पर आ गया है। अब हमें आमों को चेक कर लेते हैं। आम यहाँ पर अच्छे से पक गए हैं। गैस को यहाँ पर कर देते हैं बंद। आमों को ठंडा होने के लिए रख देते हैं। आम यहाँ पर अच्छे से ठंडे हो गए हैं। आमों को हाथों से निचोड़कर इसका पल्प निकाल लें। आमों का पल्प निकालने के बाद आमों की गुठलियाँ और छिलकों को अलग कर दें। आमों को हाथ से ही हमें यहाँ पर मैश कर लेना है। मिक्सी में आमों का पल्प को हमें नहीं पीसना है, हाथों से ही मिक्स कर लें, इससे इसका टेस्ट बढ़ जाता है। अब हमें दो बड़े चम्मच जीरे को भून कर तैयार कर लेना है। जीरे का कलर यहाँ पर चेंज हो गया है और अब हमें जीरे को निकाल लेना है एक बर्तन में। फिर हमें जीरे को दरदरा कूट कर तैयार कर लेना है। आप यहाँ पर काली मिर्च भी कूट सकते हैं। मैंने काली मिर्च पहले से ही कूट के रखी थी। कढ़ाई में तेल गरम करें, आधी चम्मच जीरा डालें, एक पिंच मैंने यहाँ पर हींग डाला है, डेढ़ चम्मच दरदरा कूटा हुआ लहसुन मिर्ची का पेस्ट डालें, थोड़ा सा मिक्स कर लें। सूखी हुई दो लाल मिर्च डालें, आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालें, आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालें, थोड़ा सा पानी डालकर मसालों को मिक्स कर लें। मसालों को एक दो मिनट के लिए चलाते हुए पका लें। अब आम का पेस्ट डालें। अब मसालों को आम पेस्ट के साथ अच्छे से मिक्स कर लें। मैं यहाँ पर दो गिलास पानी डाल रही हूँ। आप अपनी इच्छा अनुसार पानी जितने आपने आम लिए हैं उतना आप पानी डालें। तीन चम्मच मैंने इसमें चीनी डाली है। आप चीनी की जगह गुड़ भी डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालें। कूटा हुआ जीरा डालें। आधी चम्मच कूटी हुई काली मिर्च डालें। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। अब एक दो उबाल आने तक हमें इसे पका लेना है। एक दो उबाल इसमें अच्छे से आ गया है, बनकर यह तैयार हो गया है। अब हमें इसमें कटी हुई हरी धनिया डाल लेनी है। यहाँ पर गर्मा गर्म कच्चे आम का रसम बनाकर हमने तैयार कर लिया है। अब इसको कटोरी में सर्व करें। रसम तो आप लोगों ने हर तरह के खाए होंगे, लेकिन आम का खट्टा मीठा चटपटा रसम एक बार बनाकर आप लोग भी ज़रूर देखें। यह रसम गर्मियों में बहुत ही टेस्टी लगता है और लू लगने से भी हमें बचाता है और खाने में भी बहुत टेस्टी होता है। आज की रेसिपी आप लोगों को मेरी कैसे लगी कमेंट करके बताएँ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें।